Welcome to Nia imagination. मेरा नाम है प्रियंका और आज हम देखेंगे कि इस मशीन में कौन से सेटिंग होते हैं और पूरी ही जानकारी इस मशीन के बारे में, प्राइस कितनी है और उसमें कौन से सेटिंग है और इसे हमें यूज़ कैसे करते हैं। ज़्यादातर इंडस्ट्री में ऐसे वाले मशीन यूज़ होते हैं। को silai में बहुत आगे जाना है, आप silai सीख रहे हो और बहुत आगे जाने का आपने सोच लिया है तो आप ये मशीन ले सकते हैं। ये नॉर्मली इंडस्ट्री में बहुत काम आता है और ये ही यूज़ होता है। ये मशीन का कंपनी का नाम है जैक और इसके मॉडल है एफ फोर। तो ये नॉर्मली ये इंडस्ट्रियल मशीन है। इंडस्ट्री में और ज़्यादातर बहुत आगे silai की कामगिरी होती है तो लोग ये मशीन चूज़ करते हैं। इसके रेट की बात करें तो ये नॉर्मली सेवनटीन थाउजेंड की मिलती है, सत सत्रह हज़ार की मिलती है। दूसरा भी मॉडल आता है एफ टू, वो एटीन थाउजेंड की है, अठारह हज़ार की है। पहले हमें पीछे यहाँ पर स्विच दिखाई गई है, तो वहाँ पर हम पहले ऑन करेंगे तो यहाँ पर ये मशीन ऑन हो जाएगी और यहाँ पर हम ऑफ का बटन दबाएंगे तो ये ऑफ हो जाएगा, थोड़ी देर में ऑफ होएगा ये। और ये ऑफ हो गया है और इसकी लाइट भी बंद हो गई है। अभी हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पहले हम इसका ये इसका बोबिन है, तो पहले हम बोबिन कैसे भरेंगे, तो यहाँ पर हमें ऐसे रखना है। फिर यहाँ पर आ, पहले ऊपर वाले से हमें धागा डालना है, फिर यहाँ पर दो हुक दिए गए हैं, वहाँ पर हमें देना है धागा, वहाँ पर हमें पास करना है। फिर यहाँ पर ऐसे थोड़ा सा हम भर लेंगे। फिर हम कहीं पर भी ऐसा खिंचाव नहीं आना चाहिए धागे में। और ये प्रेशर फुट ये इस ये इसके ऐसे ही पूरा भर जाएगा। तो ऐसे हम बोबिन भरेंगे। फिर फिर इसे हम ऐसे इसमें डालेंगे, थोड़ा सा धागा बाहर डालेंगे। फिर यहाँ से नीचे दिया गया है इसमें, तो वहाँ पर हम बोबिन को ऐसे फिट करेंगे। फिर यहाँ पर हम बोबिन डालेंगे, ऐसा ऐसे हम यहाँ पर बोबिन और बोबिन केस डालेंगे। अभी हमें ये नीडल तक ये धागा कैसे डालना है वो हम देखेंगे। तो यहाँ पर एक हॉल है, वहाँ पर ले जाएंगे, फिर दूसरा हॉल है उसमें ले जाएंगे।
फिर यहाँ पर दूसरे में, फिर यहाँ पर स्क्रू है, वहाँ पर ऐसे डालते हुए फिर एक होल में और ऐसे हम नीडल में डालेंगे। अभी हमने ये धागा इसमें डाल दिया है। फिर हमें बोबिन का धागा भी ऊपर लाना है। ऐसे हम करेंगे तो बोबिन का धागा भी ऊपर आ जाएगा। तो ये हमारा धागा डालने की पूरी प्रोसेस हो चुकी है। फिर हम ऐसे हम प्रेशर फुट को नीचे लाते हैं। तो ये पीछे जो है वो प्रेशर फुट लिफ्टर है, उसे हम प्रेशर फुट लिफ्टर कहते हैं। उसे हम प्रेशर फुट को ऊपर ला सकते हैं और नीचे ला सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर टेंशन बार टेंशन बार है, उससे हम इसका टेंशन लूज़ भी कर सकते हैं और टाइट भी कर सकते हैं। हमारी silai थोड़ी सी टाइट होती है और धागा जब टूटता है तो यहाँ पर हम इसे थोड़ा सा लूज़ करते हैं ताकि धागा थोड़ा सा लूज़ हो जाए, और इसे हम silai देते हैं ताकि वो टाइट ना हो। तो ये उस काम के। यहाँ पर पांच silai आई है, एक है ज़ीरो की, एक है एक, दो, तीन, चार और पाँच, ऐसे आ, silai की साइज़ है। पाँच पे बहुत बड़ा टाका आएगा, फोर पे उससे थोड़ा छोटा, तीन से उससे छोटा और दो से उससे छोटा। तो नॉर्मल इसमें जो silai आती है वो ढाई से तीन पे रख के हम करते हैं। ये जो है वो हमारे बैक स्टिच के लिए है। कोई भी silai आगे जाती है और उसके हमें धागे को पक्का करना आता है, silai को पक्की करनी होती है, इसलिए ये यूज़ में आता है। एक बार एक silai जाती है, फिर उस पर हमें कई बार silai लेनी होती है ताकि silai पक्की हो जाए, तो ये उस यूज़ में आती है।
मैंने यहाँ पर कपड़ा लिया है और यहाँ पर हम silai करेंगे। तो यहाँ पर जो बैक स्टिच है वहाँ से हम दो silai लेंगे, तो यहाँ पर हम silai पक्की हो जाती है।
दूसरी बात करें तो यहाँ पर एक मेज़र टेप भी आपको दिया जाता है, इतना बड़ा, ताकि आपको जब silai करते हो तो और कोई दिक्कत ना आए, बार बार मेज़र टेप आप आपको हाथ में नहीं लेनी पड़ेगी, यहाँ पर भी आप नाप सकते हो। देखा होगा कि मैं भी ज़्यादातर वीडियो बनाते वक्त जब भी मेज़रमेंट लेना होता है तो मैं यहाँ पर आके नाप लेती हूँ। यहाँ पर एक सेंटीमीटर का भी नाप है और एक इंच में भी दिया जाता है। ज़्यादातर हम लोग इंच में ही काम करते हैं।
Thank you so much friends, I hope कि आपको सभी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई हैं और जैक मशीन किस तरीके से काम करती है। इंडस्ट्रियल यूज़ में आप इसको जितना मर्जी चलाओ बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती और अच्छे से रन कर सकती है। आप इसको फास्ट भी चला सकते हैं, स्लो भी चला सकते हैं अपने हिसाब से, और ज़्यादा घंटे तक काम करना है तो तब भी इसमें कर सकते हैं। सभी फंक्शंस आपको डिटेल में बता दिए गए हैं। अगर आपके माइंड में और भी कोई सवाल है, क्वेश्चन है, तो आप डेफिनेटली पूछ सकते हैं। एंड इसी तरीके से वीडियो देखते रहिए। इसका link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप उससे जाके भी इस मशीन के प्राइजेस वगैरह चेकआउट कर सकते हैं और ख़रीद सकते हैं। Thank you so much and like ज़रूर कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। Thank you.